So hello everyone, welcome to GATE Wallah. तो आज का दिन बहुत ही स्पेशल है। आपको पता है पिछले एक डेढ़ सालों में आप धीरे धीरे करके अपनी डिमांड्स को बताते रहे कि हमको ये चाहिए, हमको ये चाहिए। कि, किसी ने बोला टेस्ट सीरीज चाहिए, किसी ने बोला कि हमको भाई इस तरीके के बैच चाहिए, किसी ने बोला कि सर कॉलेज के स्टूडेंट के लिए भी कुछ करना चाहिए, तो हमने वो भी किया। हमने 26 के लिए बैचेस बुलाए, हमने 2 ईयर प्लान भी लेकर आए। किसी ने बोला इंग्लिश के लिए प्लान करिए, इंग्लिश भी प्लान किया गया। किसी ने कहा कि आपका बुक निकालिए सर, पीवाईक्यू बुक हमको चाहिए होगी pw की, वो भी हमने इंट्रोड्यूस किया। तो धीरे धीरे करके एक एक स्टेप बढ़ाते हुए हम अपने आप को बार बार आपके अकॉर्डिंग तैयार करते रहे और आपको वो सारी चीजें प्रोवाइड करते रहे जो आपकी प्रिपरेशन में हेल्प कर सके, चाहे वो gate की प्रिपरेशन हो, चाहे वो ईएससी की प्रिपरेशन हो, चाहे वो जेई लेवल की ही क्यों ना प्रिपरेशन हो, gate wallah हमेशा आपके साथ खड़ा रहा। तो आज का दिन वो दिन है जिसकी डिमांड तो बहुत दिनों से चल रही थी और हम लोग एक प्लानिंग स्टेज में चल रहे थे, समझ रहे थे कि इसको कैसे एग्जीक्यूट कर पाएंगे। और वो ब्रांच है जो आज हम लोग इंट्रोड्यूस करने वाले इस प्लेटफॉर्म पे, that is the chemical engineering. और इस ब्रांच में एक अपने ही लेवल का पोटेंशियल है। इस ब्रांच में gate में क्या-क्या स्कोप हो सकते हैं आज वो तो पता चलेगा ही चलेगा, साथ में ही आज आपको मौका मिलने वाला है chemical engineering की जो gate wallah पे टीम बनी है वो किस तरीके की टीम है, क्या उनमें पोटेंशियल है, आपको कैसे एग्जीक्यूट कराएंगे, क्या बैचेस होंगे, सारी इंफॉर्मेशन आज आपको मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम चलेंगे, शिवम दीक्षित सर यहां पे हैं, यहां पे रामानंद सर हैं, यहां पे अप्रूप सर है, यहां पे संदीप सर है, यहां पे अंकित सर हैं, और कौन है जो आज इंट्रोड्यूस होने वाले हैं, इस ब्रांच को कौन लीड करने वाले हैं, किस तरीके से टैकल किया जाएगा इस ब्रांच को, आज वो चेहरे भी आपके सामने आएंगे। और ऐसी पर्सनैलिटीज हैं chemical engineering की जो आपने सोचा बस होगा और हमने करके दिखा दिया। तो बिफोर स्टार्टिंग द इंट्रोडक्शन हम चाहते हैं कि आपको पहले इस ब्रांच के बारे में थोड़ा सा हिंट दे दिया जाए, ये ब्रांच क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है gate के लिए। तो मैं चाहूंगा यहां पे शिवम सर आए और बताएं थोड़ा सा chemical engineering के बारे में, gate में या ईएससी जिस भी इंजीनियरिंग की बात की जा रही है उसमें केमिकल का कितना बड़ा रोल है। शिवम सर।
तो बहुत दिनों से जो भी सेशन हम लोग लेते आए हैं उन सारे सेशन में बच्चों ने बहुत सारे भर भर के कमेंट किए कि सर chemical engineering के लिए भी gate का बैच लाया जाए। जनरली ये देखा गया है कि मतलब chemical engineering में अप्रॉक्सीमेटली 15,000 से 18,000 स्टूडेंट्स जो है हर साल आते हैं और एग्जाम लिखते हैं, और उसमें जो पीएसयूज में जाने की अपॉर्चुनिटीज है और जो बहुत अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज है जो आपको आ, आगे जो भी हमारे साथ में आ, सर जुड़े हुए हैं, अपूर्व सर जुड़े हुए हैं, तो अपूर्व सर आपको डिटेल में एक्चुअली बताएंगे कि क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज है उनके पास में, राइट, एक chemical engineering के बच्चे के पास में, और उनको हम लोग कैसे गाइड करने वाले हैं और कौन-कौन आने वाला है साथ में। तो मैं अपूर्व सर के पास जाना चाहूंगा। अपूर्व सर।
सर, जैसा कि आप सब जानते हैं, बच्चे भी जानते हैं कि किसी भी ब्रांच में अगर आप gate लिख रहे हो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिख रहे हो तो उस एग्जाम के जो फैकल्टीज हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर फैकल्टीज एक्सपीरियंस्ड हैं, अगर फैकल्टीज को इन एंड आउट उस एग्जाम की सारी डिटेल्स पता है, तो बच्चों के लिए बड़ा आसान हो जाता है एग्जाम को क्रैक करना, क्योंकि बच्चे जो हैं पूरे तरीके से डिपेंडेंट होते हैं अपने टीचर्स के ऊपर, क्योंकि सिलेबस जो है वो इतना वेल एक्सप्लेन्ड होता नहीं है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। तो क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, ये सारी चीजों के लिए वो अपने टीचर्स के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। और कई टाइम से बच्चे बोल रहे थे chemical engineering के कोर्सेज स्टार्ट करने का, जैसे आपने दिखाया भी कि बहुत सारे बच्चे जो है वो कई बार से कमेंट करते आ रहे हैं, लगभग हमारे हर लॉन्च वीडियो में ये रहता ही है कि केमिकल का बैच लेके आओ। तो हम इतने टाइम से क्यों रुके हुए थे, इसका रीजन यही है कि हम जब भी कोई नया कोर्स लॉन्च करते हैं, कब जब भी हम कोई नया ऐसा ब्रांच लॉन्च करते हैं, तो हम यही कोशिश करते हैं कि हमारे पास उस ब्रांच की, उस कोर्स की सबसे बेस्ट फैकल्टी हो, सबसे बेस्ट टीचर्स हो, तभी हम स्टूडेंट्स को वो क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर पाएंगे जिनकी उनको सख्त जरूरत है। और आज हम प्राउडली ये बोल सकते हैं कि हमारे पास chemical engineering के इंडिया के one of the best teachers हैं। ये वो टीचर्स हैं जिन्हें बरसों का एक्सपीरियंस है, ये chemical engineering के लिए ही gate के लिए पढ़ाते आ रहे हैं, यानी कि इनको chemical engineering के बारे में सब कुछ पता है कि gate में एग्जैक्टली कहां से क्या आता है। इनके पढ़ाए हुए बच्चे gate में टॉप रैंक लेकर आ रहे हैं कई सालों से chemical engineering के अंदर, और इनके पढ़ाए हुए बच्चे आज की डेट में कई सारे पीएसयूज में कार्यरत हैं। और मैं ये गर्व के साथ बोल सकता हूं कि ये टीचर्स आज की डेट में chemical engineering के सबसे बेस्ट टीचर्स हैं। इनके अंडर पढ़कर आपको महसूस होगा कि आज हमने इतने कॉन्फिडेंटली ये बैच क्यों लॉन्च किया है, इन टीचर्स को क्यों लॉन्च कर रहे हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस कराना चाहूंगा हमारी chemical engineering की बेस्ट फैकल्टी से गौरव मलिक सर, जिनको कई सालों का एक्सपीरियंस है, 12,000 टीचिंग आवर्स इनके रहे हुए हैं, इन्होंने 20 से ज्यादा स्टेट्स में अभी तक gate chemical engineering के लिए पढ़ाया हुआ है, 10,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स को इन्होंने मेंटोर किया हुआ है। एंड I can proudly से कि मेरी ही तरह इन्होंने भी आईआईटी खड़गपुर से एमटेक किया हुआ है। और उनके साथ हैं हमारे डॉक्टर तेजय लंजेवार सर, जिन्होंने पीएचडी की हुई है, एमटेक किया हुआ है और इनको भी 8 सालों से ज्यादा का एक्सपीरियंस है। तो Gaurav Malik sir and Tejay sir, Welcome to PW family. बच्चे जानना चाहेंगे आपके ही मुंह से कि आप chemical engineering को gate में किस तरीके से आगे लेकर जाने वाले हैं और बच्चों के पास gate केमिकल में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज है। Over to you sir.
Okay, thank you sir. First I am thankful to PW for giving me this opportunity and I am thankful to all of you जिन्होंने इतना सब बताया। और केमिकल के बारे में जैसे कि हम लोग जानते हैं कि chemical engineering एक ऐसी ब्रांच है कि जो गवर्नमेंट कॉलेजेस, आईआईटीज, एनआईटीज और काफ़ी अच्छे कॉलेजेस में ही प्रेजेंट है और जिसमें नियरली 15 से 18,000 के बीच में gate में स्टूडेंट्स देते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं तो हर साल जो अपॉर्चुनिटीज़ होती है chemical engineering के लिए वो अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी रहती है और वो तीन चार अलग-अलग सेक्टर्स में हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ रहती है। जब भी हम लोग केमिकल की बात करते थे तो हमारे पास बहुत ही गिने चुने ऑप्शंस स्टूडेंट्स के पास होते थे और एक जो सबसे बड़ा फैक्टर आता था कि क्वालिटी एजुकेशन तो सबको चाहिए बट एट अफोर्डेबल प्राइस। तो पिछले काफ़ी दिनों से हम लोग डिस्कशन में थे, काफ़ी सभी सर लोगों ने, pw की टीम ने, सभी लोगों ने काफ़ी सपोर्ट किया और chemical engineering के लिए भी सस्टेनेबल बनाने के लिए, अफोर्डेबल बनाने के लिए ये एक इनिशिएटिव लिया गया कि जिसमें हर कोई स्टूडेंट एक क्वालिटी एजुकेशन को अफोर्ड कर पाए। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि पिछले 10-12 सालों से मैं, आप सभी मोस्टली कोई ऐसा कॉलेज नहीं है कि जिनके सीनियर्स, आप लोगों के सीनियर्स, आपके फ्रेंड्स या आप काफ़ी लोग लगातार हर साल हम लोगों से पढ़े हो, काफ़ी सारे लोग पी एस यूज में हैं, काफ़ी बार हम लोगों ने ए आई अंडर 10 में काफ़ी सारी रैंक्स को हम लोगों ने प्रोड्यूस किया है और अगेन हम लोग वो हिस्ट्री क्रिएट करने जा रहे हैं कि हमेशा मेरी टैगलाइन यही रही है कि qualitative content with authentic results, क्योंकि मैं इसी चीज़ में बिलीव करता हूँ कि there is no shortcut to get success, कि मोटिवेशन से इन बाकी सारी चीज़ों से सिलेक्शन नहीं होता। सिलेक्शन होता है वो सिर्फ एक ही चीज़ से होता है कि अगर आपको कंटेंट, आपके कंटेंट में दम है, आपको कंसेप्ट अच्छे से आते हैं, then only you are able to solve question in examination hall, otherwise you are not able to solve questions.
Gaurav Malik sir, Gaurav Malik sir, ये जितनी बातें आप बता रहे हो सर वो तो जबरदस्त चीजें हैं सर। बहुत सारे रैंकर्स निकले हैं आपके पढ़ाए हुए, तेजस सर के भी बहुत सारे रैंकर्स निकले। लेकिन एक बात मैं पूछना चाहता हूं सर, यहां पे मैं देख रहा हूं सर गामा सर लिखा हुआ है सर, इसका राज क्या है सर? क्योंकि ये थोड़ा chemical engineering है, गामा ये सब शब्द बहुत यूज होते हैं, तो सर इसका राज आप थोड़ा सा बताइए सर, इसकी हिस्ट्री क्या है सर, ये गामा सर नाम कैसे पड़ा सर? गौरव सर।
इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है सर। एक्चुअली मैंने बीटेक फर्स्ट ईयर में जब मैं था तो मैंने फर्स्ट सेम से सर आईआईटी जेई और नीट वालों को पढ़ाना स्टार्ट किया था, क्योंकि तो उस टाइम पे बच्चे, क्योंकि वहाँ पे क्लासेस में 400 टू 500 स्टूडेंट्स होते थे, तो बच्चों ने गौरव का जीए ले लिया और मलिक का एमए ले लिया, तो बच्चे जब से गामा सर गामा सर बोलने लगे तो तब से ये फिर नाम ही सर गामा सर पड़ गया।
ये ये बहुत ही अट्रैक्टिव है सर, ये बहुत अट्रैक्टिव है और chemical engineering से काफी रिलेट कर रहा है सर।
हाँ सर, ये थर्मोडाइनेमिक्स में एक कांस्टेंट होता है वहाँ से सर, और रेज भी होती है गामा रेज सर।
तो मुझे याद है common subject I think mechanical और केमिकल का जो कॉमन सब्जेक्ट है हीट ट्रांसफर ही शायद मैं कहीं पे डील कर रहा था। तो वहाँ पे मैंने आ, पूछा कि आपको हीट केमिकल का ही कोई सब्जेक्ट था तो कौन पढ़ाने आया है करके, तो मैंने बोला कि गौरव मलिक, मतलब आ, मैंने बोला कि गौरव मलिक सर, तो बोला नहीं सर गौरव मलिक सर नहीं गामा सर। बिल्कुल बिल्कुल सर।
ये नाम से ही समझ में आता है। जब मैंने भी पहली बार सुना था सर के बारे में, वैसे मैं बहुत पहले से जानता हूं, जब मैं भी फर्स्ट टाइम सुना था तो मुझे भी लगा था ये ये गामा का एग्जैक्टली क्या मतलब है। तो ये पावरफुल नेम है। जब बच्चा किसी भी टीचर को ना एक स्पेशल कैटेगराइज कर देता ना किसी पर्टिकुलर नेम से, तो आप उससे ही समझ जाइए कि उस पर्टिकुलर टीचर के अंदर कितना पोटेंशियल होगा। लेकिन यहाँ पे आपने गामा सर के बारे में तो काफी कुछ सुना, सर ने अपने बारे में बताया, अप्रूव सर ने बताया, लेकिन थोड़ा सा हम चाहते हैं, जानना चाहते हैं डॉक्टर तेजय सर के बारे में कि सर एग्जैक्टली chemical engineering में अपने बारे में भी थोड़ा सा बताएं बच्चों को, और chemical engineering को किस तरीके से वो करने वाले हैं। तो एक बार तेजय सर।
सो, यहाँ पे जो हम chemical engineering में डील करने वाले हैं, बेसिकली बहुत लोगों को कंफ्यूज होता है कि केमिकल और केमिस्ट्री में क्या कुछ रिलेशन है। सो बेसिकली इसमें क्या होता है, केमिस्ट्री प्लस इंजीनियरिंग, मतलब उस केमिस्ट्री को जब इंजीनियरिंग के साथ हम मिक्स करते हैं and that becomes a chemical engineering. और उसी के कुछ एक दो सब्जेक्ट्स है जो gate में भी आते हैं जिसमें हम केमिस्ट्री और इंजीनियरिंग के साथ डील करते हैं। और chemical engineering की सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि दुनिया में या फिर जहाँ पे हम अभी लेक्चर ले रहे हैं, आप कहीं पे भी देखोगे हर एक चीज में कहीं ना कहीं chemical engineering मिक्स है। तो पढ़ाते वक्त मैं और गामा सर पूरी कोशिश करते हैं कि उसको किस तरह से प्रैक्टिकल के प्रैक्टिकल के साथ ज्वाइन किया जाए या कोलैबोरेट किया जाए, ताकि हमें वो समझ में आए, वो कंसेप्ट इतने अच्छे से समझ में आए ताकि वो कंसेप्ट सिर्फ एक फॉर्मूले के टर्म्स में याद ना रहे, वो एक कंसेप्ट दिमाग में बैठ जाए। तो उसी के साथ मैं और गामा सर पूरी कोशिश करेंगे कि सारे सब्जेक्ट्स के साथ डील करेंगे और आगे बढ़ेंगे इस chemical engineering ब्रांच के साथ में।
बिल्कुल बिल्कुल सर, जैसा कि यहाँ पे गामा सर ने और तेजस सर ने chemical engineering के बारे में एक तो अपना भी पोटेंशियल आपको समझा दिया और आपको भी बता दिया कि इसके लिए आपको किस तरीके से प्रिपरेशन करना, सारी चीजें करना है। तो अब तो pw पे सारा कुछ प्लान होगा ही, सर लोग यहाँ पे हैं और आपको एक बेहतरीन तरीके से आपको कंटेंट मिलने वाला है chemical engineering के लिए। लेकिन उससे भी पहले हम जानना चाहते हैं दोनों सर से कि एग्जैक्टली chemical engineering से क्या सिर्फ gate में ही आपको फायदा मिल सकता है कि या और भी एग्जामिनेशन है जहां पे इस इंजीनियरिंग थ्रू बच्चा बहुत कुछ कर सकता है। तो थोड़ा सर अपॉर्चुनिटीज के ऊपर थोड़ा डिस्कशन करिए गामा सर।
सर, chemical engineering में स्टूडेंट्स के मन में एक परसेप्शन होता है, उन्हें लगता है कि सिर्फ gate ही होता है, gate के अलावा कुछ और एग्जाम नहीं होते हैं। लेकिन सर gate के अलावा भी साल में हमारे पास ये नंबर ऑफ एग्जाम्स होते हैं कि जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं gate तो एक प्रोमिनेंट एग्जाम है जिसके बारे में सब लोग जानते हैं। अगर अगर हम लोग सबसे बड़े से स्टार्ट करें तो हम सभी लोगों ने एक इंडिया के सबसे टफेस्ट और सबसे बड़े एग्जाम का नाम सुना है यूपीएससी। तो यूपीएससी में फॉरेस्ट जो सर्विसेज होती है तो वहाँ पे ऑप्शनल में इंडियन फॉरेस्ट सर्विस में chemical engineering as an optional subject होता है। बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि chemical engineering as an optional subject भी होते हैं और जिसका सिलेबस नियरली जो हमारे gate का सिलेबस है या जो हम लोग पढ़ते हैं उसमें बहुत माइनर चेंजेस के साथ ही वो होता है। फिर दूसरी हम उससे नीचे आते हैं, फिर इसी तरह स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन में जिस तरह पीएससी एग्जाम कंडक्ट कराता है तो पीएससी एग्जाम कंडक्ट कराता है फॉरेस्ट, फॉरेस्ट ऑफिसर या रेंजर के लिए, तो उसमें भी वहां पे chemical engineering as an optional subject होता है। फिर इसके अलावा हमारे पास कुछ कुछ स्टेट पीएससी अलग एग्जाम कराते हैं, जैसे अभी यूपी में यूपीपीएससी करा यूपीपीएससी कराता है और भी कराता है, जैसे पॉलिटेक्निक में लेक्चरर्स होते हैं, फिर हमारे पास फूड इंस्पेक्टर्स होते हैं जिनका यू विल नॉट बिलीव जिनका ग्रेड पे सिक्स थाउजेंड है। That is the starting point of that one.
hmm.
But उसके बारे में हम लोगों को पता नहीं रहता तो हम लोगों को वो एग्जाम छूट जाते हैं, क्योंकि इसका मेन वो रहता है, क्योंकि देखो टेक्निकल तो आपका सेम ही रहता है, लेकिन टेक्निकल के साथ साथ आपके मान लीजिए जैसे यूपीपीएससी पेपर कंडक्ट कराता है तो इसमें आपके 25 क्वेश्चन हिंदी से होते हैं, 25 क्वेश्चन आपके जीएस से होते हैं। तो स्टूडेंट्स को लगता है कि यार ये बड़ा ही एकदम अलग सा वो है, लेकिन सिनारियो एकदम बड़ा सिंपल रहता है। और इस बार इसमें नियरली 47 वैकेंसी थी। इसी के बाद फिर हमारे पास पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में अभी राजस्थान में वैकेंसी आई थी, अभी हरियाणा में असिस्टेंट एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की वैकेंसी आई है। तो इसी तरीके से फिर जैसे हमारे पास देखा जाए तो जो सबसे फिर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जो चार मेन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसरो है, डीआरडीओ है, बी बी ए आर सी है, एनपीसीआईएल है, तो ये gate से भी लेते हैं और अपना अलग एग्जाम भी कंडक्ट कराते हैं। अब इसके बाद बारे में कुछ आपको तेजा सर बताएंगे।
कुछ एग्जाम्स और है जिसके बारे में आपने एग्जाम सुना होगा, बीआईएस का हॉलमार्क रहता है, ठीक है। तो उन वो कंपनीज भी केमिकल इंजीनियर्स को रिक्रूट करती है। सिंपल करेंसी नोट जो इंडिया की बनती है उसकी जो पेपर मिल्स है वहां पे भी केमिकल इंजीनियर्स को रिक्रूट किया जाता है। तो ऐसे बहुत छोटे छोटी जगह है जहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता ही नहीं रहता है कि केमिकल इंजीनियर्स की रिक्रूटमेंट्स होती है, और उसका जो सिलेबस होता है वो 70 to 80% as it is GATE का होता है, प्लस उसमें थोड़ा सा जीएस पार्ट बस ऐड रहता है, बाकी पूरा gate सिलेबस उस तरह से होता है। तो यहाँ पे हम पूरी कोशिश करेंगे कि उन सारे एग्जाम्स के बारे में भी डिस्कस करें और किस तरह से अगर किन बच्चों का अगर gate में नहीं भी हो पाता है तो एटलीस्ट इन एग्जाम्स के थ्रू वो अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं।
अब स... अब सर ने यहाँ पे करेंसी की जब बात कर दिया ना, तो मुझे लगता है कि बच्चे अब कुछ ज्यादा ही इंटरेस्ट दिखाएंगे, क्योंकि अल्टीमेट गोल तो उनका भी है ना कि एक बेहतर पैकेज मिल सके, अच्छा खासा पैसा मिल सके, ऐसा पैकेज मिले उनकी जिंदगी सेटल हो जानी चाहिए। आफ्टर इंजीनियरिंग उसके बाद gate देखे आपका चाहे पीएसयू में आपको अच्छा मौका मिलता है या आप किसी आईआईटी से जाके एमटेक करके एक अच्छा प्लेसमेंट आप अचीव कर सकते हो, तो वहां आपके लिए एक बेहतर अपॉर्चुनिटी क्रिएट होने वाली है। तो अभी आपने सब कुछ देख लिया, अभी हमारे एक दो लोग अभी बाकी हैं, अभी हमारे अंकित शर्मा सर नहीं दिखाई दिए, अभी आएंगे, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। अब मैं चाहता हूं कि अप्रूव सर यहां पे आए और chemical engineering के लिए हम लोगों का 2025 के लिए किस तरीके का बैच है, क्या हम लॉन्च करने वाले हैं, तो अप्रूव सर प्लीज एक बार बच्चों को रिवील कर दीजिए कि हम लोग कौन सा बैच लेके आने वाले हैं सर।
gate 2025 के लिए chemical engineering के लिए हम एक डेडिकेटेड बैच लेकर आ रहे हैं, which is going to be Parakram GATE 2025 batch for chemical engineering. जी हां, ये बैच है डेडिकेटेड chemical engineering के लिए, जिसमें आपको chemical engineering के सारे सब्जेक्ट्स कवर कराए जाएंगे और ये gate 2025 के लिए होने वाला है, जिसकी प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए 9999 रुपीस है। एंड इस बैच में आपको क्या कुछ मिलने वाला है, इस बैच की यूएसपीज क्या होने वाली हैं, ये बताने के लिए मैं रामानंद सर को इंट्रोड्यूस करूंगा। रामानंद सर से रिक्वेस्ट करूंगा।
सबसे पहले तो जो सब्जेक्ट हम लोग का स्टार्ट हो रहा है वो सब्जेक्ट है प्लांट डिजाइन एंड इकोनॉमिक्स। अगर हम लोग बैच की यूएसपी की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट एक यूएसपी इसकी ये है कि आपको जो भी सब्जेक्ट होगा उसका कंप्लीट लेक्चर प्लानर दिया जाएगा। लेक्चर प्लानर मतलब हर एक क्लास में कौन सा टॉपिक होगा, कौन सा चैप्टर होगा, वो बताया जाएगा, ताकि आप उस अकॉर्डिंग उसको प्लान कर सको। साथ ही में हम लोग टेस्ट जितना भी रेगुलर टेस्ट कंडक्ट करेंगे, क्योंकि जब भी आप कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो कोई चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आपको अपना परफॉर्मेंस एनालिसिस करने के लिए टेस्ट देना जरूरी है। तो हम लोग वीकली टेस्ट कंडक्ट करेंगे और उस वीकली टेस्ट का भी प्लानर आपको प्रोवाइड किया जाएगा। हमको पता है कि gate में तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं, एमसीक्यू, एमएसक्यू और एनएटी, और इन तीनों टाइप के क्वेश्चन को हम लोग को प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो हम लोग जो भी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, चाहे वो क्लासरूम में डिस्कस किए जाने वाले क्वेश्चन हो, चाहे टेस्ट में आपको प्रोवाइड किए जाने वाले क्वेश्चन हो, चाहे आपको हम लोग कोई डीपीपी या प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें प्रोवाइड किए जाने वाला क्वेश्चन हो, इसमें हम लोग इन तीनों पैटर्न को ध्यान पे रख के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और जो वेटेज एमसीक्यू, एनएटी और एमएसक्यू का gate में होता है, लगभग वही वेटेज हम लोग टेस्ट में और प्रैक्टिस शीट में रखने की कोशिश करेंगे।
अगला जो इंपॉर्टेंट यूएसपी है इसमें आपको टॉपिक वाइज प्रैक्टिसेस या डीपीपी प्रोवाइड किया जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई भी टॉपिक कंप्लीट हो रहा है तो आपको उसका प्रैक्टिस करना जरूरी है ताकि आपको पता रहे कि आपका परफॉर्मेंस कैसा है, आपने उस टॉपिक को कितना समझा है। तो हम लोग कोई भी टॉपिक कंप्लीट होने के बाद उसकी प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करेंगे। उस प्रैक्टिस सेट में आपको क्वेश्चंस रहेगा, आंसर की रहेगा, फिर किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो हम लोग उसका वीडियो सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करेंगे। आपको हर एक डीपीपी के क्वेश्चंस का वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अगर कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो उसकी जो फैकल्टी हो बेस्ट होनी चाहिए। और अभी जैसा कि गामा सर से आप लोग मिले, तेजय सर से मिले, तो आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि जैसे mechanical, computer science, electrical, electronics branch में आपको सिविल ब्रांच में इंडिया की बेस्ट फैकल्टी मिल रही है, वैसी आप इस ब्रांच में भी इंडिया की बेस्ट फैकल्टी के अंडर गाइडेंस लेंगे। अगला चीज डाउट इंजन। ये एक pw का बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। आपको डाउट इंजन का प्लेटफॉर्म मिलता है जिसमें आपको जो भी डाउट है आप विद इन 24 आवर क्लियर कर सकते हो। आप अपना डाउट वहां पर पोस्ट करो क्लास के बाद और खुद फैकल्टी ही मिल के 24 आवर के अंदर आपका डाउट को क्लियर कर देगी। और जैसा कि मैंने टेस्ट के पहले में पहले ही बताया कि आपका रेगुलर टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा, वीकली टेस्ट होगा जिसका आपको प्लानर पहले से प्रोवाइड कर दिया जाएगा और जब सब्जेक्ट कंप्लीट होगा तो आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये एक पराक्रम gate 2025 का जो केमिकल ब्रांच का यूएसपी है वो कंप्लीट डिटेल है। बस आपको अच्छे से पढ़ाई करना है, गामा सर और तेजय सर के गाइडेंस में पढ़ाई करना है, आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन तरीके से हो जाएगी। Over to you Pankaj sir.
जैसा कि रामानंद सर ने बताया, यहाँ पे जितना भी प्लानर है उसकी चिंता आप लोग छोड़ दिया करो, क्योंकि हमारे रामानंद सर है ना, वो सब कुछ ध्यान में रखते हैं कि प्लानर को कैसे बनना चाहिए, बच्चे को क्या बेनिफिट हो सकता है, उसको किस पॉइंट पे किस चीज की रिक्वायरमेंट होती है। हमारे यहाँ रामानंद सर से बेहतर कोई नहीं जानता, क्योंकि यही सब कुछ प्लान करने में इंक्लूड करते हैं कि किस टाइम पे क्या चीजों के बच्चों को रिक्वायरमेंट हो सकती है। अब अभी आप रुके रहना, क्योंकि एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आपका होने जा रहा है फॉर द chemical engineering के लिए, लेकिन हम उससे पहले एक मिनट के लिए सुनना चाहेंगे हमारे संदीप सर से कि सर Mechanical और केमिकल का क्या रिलेशन है सर। मतलब मैंने सुना ऐसा कि Mechanical Engineering की चीजें काफी कॉमन होती हैं chemical engineering में, तो संदीप सर थोड़ा सा इसके बारे में बताइए सर।
एंड हेलो एवरीवन. सो यार, केमिकल और Mechanical में आपके पास कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आपके पास कॉमन होता है। डेफिनेटली आपके पास कुछ टॉपिक्स ऐसे रहते हैं जो कि आपके पास हो सकता है वो Mechanical में ना हो, केमिकल में हो। जस्ट टेक एन एग्जांपल, अगर मैं एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं, जैसे फ्लूइड मैकेनिक्स वाला ही पार्ट अगर मैं उठा के देख लेता हूं, तो फ्लूइड मैकेनिक्स वाले पार्ट में आपके पास जैसे पंप वाला पार्ट है जो वो आपके पास Mechanical के gate में नहीं होता है। वही आपके पास हीट ट्रांसफर सब्जेक्ट में अगर मैं बात करूँ यार तो बॉइलिंग एंड कंडेंसेशन पार्ट हो गया, ठीक है। इसके अलावा जो हीट एक्सचेंजर का जो डिजाइनिंग वाला पार्ट है, एनालिसिस वाला पार्ट तो है, बट जो डिजाइनिंग वाला पार्ट है वो आपके पास Mechanical में नहीं होता है, वो केमिकल में होता है। तो केमिकल में आपके पास बेसिकली अगर देखा जाए केमिकल और Mechanical में सर तीन सब्जेक्ट आपके पास कॉमन है, ठीक है। बेसिक थर्मोडाइनामिक्स, तो बेसिक थर्मोडाइनामिक्स का तो मोर और लेस आपके पास जो सिलेबस है वो सेम है। सॉल्यूशन थर्मोडाइनामिक्स आपका थोड़ा Mechanical में नहीं होता है, वो केमिकल वाले ही आ, बच्चे पढ़ते हैं। फ्लूइड मैकेनिक्स की मैं बात करूँ तो फ्लूइड मैकेनिक्स में आपके पास जो पंप वाला टॉपिक है Mechanical वालों के लिए gate के सिलेबस में नहीं होता है, लेकिन केमिकल वालों को पंप पढ़ना पड़ता है gate के gate exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। वही अगर हीट ट्रांसफर की बात करूँ तो हीट ट्रांसफर में आपके पास बॉइलिंग एंड कंडेंसेशन Mechanical वालों को नहीं होता है, ठीक है, gate के सिलेबस में, ठीक है। और बाकी आपके पास जो केमिकल वाले केमिकल वाले आपके पास पढ़ते हैं। बाकी मास ट्रांसफर जो है बेटा वैसे भी Mechanical वालों को नहीं होता है, वो केमिकल वाले ही मास ट्रांसफर पढ़ते हैं। और बाकी जो मैथ्स और एप्टीट्यूड है सर, मैथ्स और एप्टीट्यूड तो आपके पास कॉमन रहता ही रहता है, ठीक है, वो तो सारे ब्रांचेस में ही कॉमन है। तो बेसिकली यही आपके पास कॉमन सब्जेक्ट है सर Mechanical और केमिकल में।
तो ये तो यहाँ पे आपको ये मौका भी मिलेगा, कई सारे आपको टीचर शायद Mechanical की जब जरूरत पड़ेगी ना तो आपको देखने को मिलेगी इस पर्टिकुलर स्ट्रीम में। अब सर वो क्षण आ चुका है जब सबसे बड़ा अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं। आपको पेड बैच के बारे में बता दिया गया कि हम लोग क्या लॉन्च किए। आपने सुना Parakram batch for the chemical engineering 2025 के लिए आपका प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है, तो आप ट्राई करिएगा कि आप जितना जल्दी हो सके बैचेस में एनरोल करके और जल्दी से जल्दी गामा सर के साथ और तेजे सर के साथ आप जुड़ जाइएगा। जैसे कोई भी डिले नहीं होना चाहिए, जब प्रिपरेशन करना है यार तो डिले क्यों करना, आज से और अभी से शुरुआत करते हैं। लेकिन 2024 भी है, अभी कुछ ही समय बचा हुआ है, तो हम क्या कर सकते हैं उसके लिए। तो अब होने वाला आपका सबसे बड़ा अनाउंसमेंट फॉर द यूट्यूब के लिए, तो मैं इसके लिए चाहूंगा कि हमारे अंकित शर्मा सर आए जो कि हमारे Civil Engineering डिपार्टमेंट के हैं। तो प्लीज सर बताइए कि हम लोग क्या लॉन्च करने वाले यूट्यूब के लिए, gate 2024 के लिए हम क्या कर सकते हैं इतने कम टाइम में।
Definitely thank you Pankaj sir. Hello students. देखो स्टूडेंट्स, आप सबको पता है कि जो pw है, gate wallah है, हमेशा अपने यूट्यूब कंटेंट और फ्री कंटेंट के लिए बहुत ही फेमस है आप लोगों के बीच में, और साथ में अफोर्डेबल एजुकेशन के लिए। तो हम यहाँ पे आपके लिए एक बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन आपके लिए सौगात लेके आए हैं। Gate पास में है आपका, राइट, एग्जाम पास में है, आपके इतने बढ़िया बढ़िया टीचर्स प्लेटफॉर्म पे आ गए हैं, तो क्यों ना, क्यों ना कि जो आने वाला gate है उसको भी बहुत बेहतर किया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी फ्री क्लासेस चलने वाली है, जिसके बारे में अभी गामा सर से सुनेंगे कि क्या है यहाँ पे। तो यूट्यूब जो gate wallah का जो मेन चैनल है वहां पे क्लासेस होने वाली है। गामा सर प्लीज आप बताना चाहेंगे बच्चों की कि क्लासेस कब से स्टार्ट होगी और क्या उसका प्लानर रहेगा, कुछ क्लासेस का अगर कुछ आप हिंट दे पाए, कब रहेगी और कितने, कितने दिन में रहेगी और क्या रहेगा सर?
कृपया करके पूरा प्लान बच्चों को बताइए।
Thank you Ankit sir for this. और जैसे कि हम देख रहे हैं कि क्योंकि 2024 वाला पेपर जल्दी ही आने वाला है, अपने पास उतना सफिशिएंट टाइम तो नहीं है, लेकिन जितना भी टाइम है, क्योंकि टाइम बहुत कीमती होता है और हमें हर टाइम को यूटिलाइज करना है, हर सेकंड को यूटिलाइज करना है। और मेरे सारे स्टूडेंट जानते हैं कि जब भी मैं कहीं बैच स्टार्ट करता हूँ या सब्जेक्ट स्टार्ट करता हूँ, मैं दो स्टेटमेंट बोलता हूँ और आज फिर मैं सेम स्टेटमेंट बोल रहा हूँ कि I am not here to make you happy, I am here to make your exam happy. और दूसरा, I am not for motivation, I am here to transform you. अब आप सोचो कि मैं 10 दिन में कोई ऐसा चमत्कार कर दूंगा, आज तक आपने एक साल में कुछ नहीं पढ़ा और आप सोचो कि 10 दिन में पढ़ के आप एकदम कर लोगे, तो वो तो एकदम पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, क्योंकि मैं हमेशा प्रैक्टिकल बातों के लिए जाना चाहता हूँ, अब नहीं तो अदरवाइज अब कुछ दिन में इस टाइप के भी लोग वीडियो बनाएंगे कि 5 दिन में gate कैसे क्वालिफाई करें, जिन लोगों ने 5 साल में किया है वो कर, बताएंगे 5 दिन में कैसे करें। तो ये जो हम लोगों ने एक कोर्स डिज़ाइन किया है 22 से प्लांट डिजाइन एंड इकोनॉमिक्स के साथ स्टार्ट हो रहा है। इसमें जो आप लोगों ने पूरी साल पढ़ा है इसका एक बहुत ही क्रिस्प कंटेंट हर सब्जेक्ट का, सब्जेक्ट के वेटेज के अनुसार। सबसे पहले हमने प्लांट डिजाइन इकोनॉमिक्स के से करेंगे जिसका वेटेज 4 टू 6 मार्क्स का gate में है। फिर उसके बाद हमारे पास अदर अदर सब्जेक्ट्स यानी एट, एट टू टेन डेज में हम लोग मोस्टली सारे सब्जेक्ट्स या मोस्टली सब्जेक्ट्स हम लोग कवर कर लेंगे, जिसमें हम लोग पूरे जितना भी हमारा gate का सिलेबस है उसका एक रिवीजन, जो जो दो दो मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं कि जहाँ से हमें पता है कि भैया यहाँ से हर साल एग्जाम में क्वेश्चन आता ही है, इसके बिना gate का पेपर बनता नहीं है। हमें पता है कि एफएम से जब तक gate का वो रहेगा, बर्नौली और कंटिन्यूटी से हर साल क्वेश्चन आता है, प्लांट डिजाइन इकोनॉमिक्स से, ऑप्टिमाइजेशन से, कैपिटलाइज कॉस्ट से हर साल क्वेश्चन आता है, मास ट्रांसफर में डिस्टिलेशन से, एक्सट्रैक्शन से, यहाँ से हर साल एग्जाम में एक 2 नंबर का क्वेश्चन आता ही है। हमें पता है कि प्रोसेस डायनेमिक्स एंड कंट्रोल से, कि सीएलटीएफ से, ऑफसेट से, और यहाँ से रेगुलेटरी से, और यहाँ से हमारे पास हर साल कोई सेकंड ऑर्डर सिस्टम से हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन आता है कि जो हमारे पास 50 मोस्ट कंसेप्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि जहाँ से उन 30 में से जो 30 क्वेश्चन 2 नंबर के आते हैं, इनमें से ही 50 टॉपिक्स में से आते हैं। तो अगर आपने साल में थोड़ा भी अच्छे से पढ़ा है तो ये आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है कि जिसमें आप लोग अपने कंसेप्ट्स को एक बार ब्रश अप कर सकते हो। और मुझे, मैं आपको स्टार्टिंग से ही कभी पीडीएफ देने में ना भरोसा रखता था ना आज रखता हूँ। आपको कॉपी और पेन लेके बैठना है और दो, आपके 2 या 3 पेज 2 घंटे में आपके एक बार फिर से सारे कंसेप्ट, सारे रिवीजन, कहाँ से क्या क्वेश्चन आया है, वो सारी चीजें हम लोग इस कोर्स में जितना भी मैक्सिमम से मैक्सिमम पॉसिबल होता है होगा वो हम लोग करेंगे। बिकॉज मैं इस चीज में बिलीव करता हूं कि आपसे कम से कम प्रॉमिस करूं और आपको ज्यादा से ज्यादा डिलीवर करूं, क्योंकि this exam is not an exam of your aptitude. This exam is an exam of your attitude.
Sir ने जो यहाँ बात ये रखी है ना, बहुत ही बड़ी बात सर ने बोल दिया है कि सर ने आपने एक बहुत अच्छी बात बोली है कि ये पाँच दिन में जो लोग ढूंढते हैं ना वीडियो की, पाँच दिन में how to crack the GATE examination, ये सिर्फ एक इल्यूजन है, ये सिर्फ एक इल्यूजन है। ऐसा कैसे हो सकता है? और यहाँ पे सर ने एक जो पॉइंट रखा ना, जो पाँच साल से, तीन साल से, चार साल से, दो साल से, एक साल से तैयारी कर रहा है, उससे पूछ के देखो, सच बता रहा हूँ मैं ना, शकल भी दिख गई ना उसको तो कहेगा भाई तू निकल ले यहाँ से। उसको एहसास है कि कितनी मेहनत लगती है एक पर्टिकुलर कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करने के लिए। लेकिन हां, इस बैच से एक चीज जरूर होगा, यूट्यूब पे ये बाईस जनवरी से आपका स्टार्ट हो रहा है, उसमें एक फायदा आपको बहुत गारंटीड होगा, वो ये कि आपका जो भी मार्क्स बन रहा होगा, जो भी आप स्टेज पे होगे प्रिपरेशन की, उस स्टेज में इजाफा जरूर होगा, आपका मार्क्स का इंप्रूवमेंट हो सकता है, आपके स्कोर में इंप्रूवमेंट हो सकता है। तो इस बैच का टारगेट ये है, जो भी दस दिन बचे हुए हैं उसमें वो टॉपिक सर कवर अप करेंगे जिसकी इंपॉर्टेंस बहुत एक्सेसिव है फॉर द GATE 2024 एग्जामिनेशन। और उम्मीद करते हैं कि आप लोग वो अपना प्यार भी शो करेंगे वहाँ पे और उसका फायदा भी उठाएँगे, क्योंकि गामा सर रोज रोज नहीं मिलते हैं। अब अगर pw पे मिल गए हैं गामा सर, तेजस सर, तो इसका मतलब क्या है, अब उसका भरपूर आप बेनिफिट उठाइए। टीचर को यूटिलाइज करना सीखो, जो बेहतर टीचर है उसको भयानक यूटिलाइज करिए अपने स्कोर को इंप्रूव करने के लिए। फालतू मोटिवेशन से कुछ नहीं हासिल होता है जिंदगी में, रियल मोटिवेशन है कि आप अपनी प्रिपरेशन को बढ़िया तरीके से करिए। तो गामा सर, इस सेशन को अब हम लोग क्लोज करेंगे, आपके कुछ एंडिंग वर्ड्स होंगे तो प्लीज सर एक बार बच्चों का एड्रेस करिए, then we will close this session.
Sir, मेरा सभी स्टूडेंट से, जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उनसे एक ही वो है कि देखो अभी जो स्टूडेंट्स मुझसे पढ़ रहे होंगे वो एक शिकायत जरूर कहेंगे कि सर जो आज आपकी फीस है हम तो उसकी सेवन टाइम्स फीस में पढ़े हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अब ये सेशन आप अपने जूनियर्स को, अपने फ्रेंड्स को, अपने कोलीग्स को, सबके साथ आपको शेयर करना है, क्योंकि देखो स्टार्टिंग से ही मेरे जो ब्रांड एम्बेसडर्स रहे हैं वो मेरे सारे रैंकर्स रहे हैं और मेरे स्टूडेंट्स रहे हैं, क्योंकि आज तक आप सभी लोगों को कोई ऐसा एनआईटी, कोई ऐसा आईआईटी, कोई ऐसा कॉलेज नहीं है कि जिसके हमारे स्टूडेंट्स नहीं रहे हो, और आप ही लोग मेरे हमेशा ब्रांड एम्बेसडर्स रहे हो और आज भी मेरे ब्रांड एम्बेसडर्स मेरे रैंकर्स ही है और हमेशा वही रहेंगे। और मुझे पता है इस, इसका सिलेक्शन का कोई शॉर्टकट नहीं होता भाई, हम लोगों का भी पढ़ के ही हुआ था। मुझे समझ नहीं आता कि लोग ऐसी इल्यूजन वाली बातें, जैसे अभी पंकज सर ने बोला, ये जो मोटिवेशन है ना, जब एग्जाम में क्वेश्चन नहीं होते तो इधर उधर आदमी देखते सारा मोटिवेशन हवा हवाई हो जाता है, लेकिन कंसेप्ट जब आपके रहते हैं, जब आपके वहाँ क्वेश्चन बनते हैं, और इसका सिर्फ एक ही तरीका है, पढ़ना पड़ेगा। अब आप सोचो कि मुझसे कि नहीं सर आप कोई ऐसी जड़ी बूटी दे दीजिए जाके वो कर ले, तो फिर तो मुझे भी पढ़ाने की जरूरत नहीं है। gate से एक दिन पहले कैंप लगवा दिया करे कि आओ भैया जड़ी बूटी ले जाओ और gate जाके क्वालिफाई कर लो, लेकिन वो ऐसे नहीं होता। अब ये जो बाईस तारीख से हमारा बैच आ रहा है, इस बैच को आप ज्यादा से ज्यादा यूटिलाइज करिए। आपने कहीं से भी पढ़ा हो, कुछ भी पढ़ा हो, पूरी साल तो आप खुद को दे ही चुके, अब जो होना था वो तो आपने कर लिया, अब ये दस दिन आप हमें दे दीजिए और अब हम इसमें कुछ ना कुछ, ये मेरी आपसे गारंटी है, आपने कितनी, आप किसी भी टाइम एग्जाम दे रहे हो, आपका फर्स्ट अटेम्प्ट हो, सेकंड अटेम्प्ट हो और may be more than that हो, जो भी आपको आता है उसमें कुछ ना कुछ वैल्यू एडिशन जरूर होगा, ये मेरा आपसे प्रोमिस है। और मैं और तेजा सर और हमारी पूरी टीम, जैसे एफटी भी है, हमारे पास मैथ भी है, हम लोग अधिक से अधिक इसमें जो भी मैक्सिमम से maximum as per our limit वो हम लोग देना चाहेंगे। और जो हमारा 25 का बैच है जिसका नाम ही है पराक्रम बैच, तो आप इस पराक्रम बैच को ज्वाइन करके एक पराक्रमी बनिए और एक अच्छी gate में रैंक लेके आइए। और उससे, क्योंकि देखो मोटिवेशन में मैं इसलिए मैं, मैं बहुत ज्यादा आज तक आपने मेरी वीडियो नहीं देखी होगी मोटिवेशन की, आपने देखा होगा आता हूँ पढ़ाता हूँ चला जाता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि यही काम आता है। क्योंकि जिस दिन, और मैं इस चीज को क्यों समझता हूँ, मैं इस तरीके से समझता हूँ क्योंकि हम या आप लोग, आप मुझे सुन रहे हो और हम लोग पढ़ा रहे हैं, तो हम लोग एक स्पेसिफिक क्लास को बिलोंग करते हैं and that is the middle class और लोअर मिडिल क्लास। क्योंकि अगर हम उससे ऊपर होते ना हमें पढ़ाने की जरूरत थी और ना आपको पढ़ने की जरूरत थी। तो हम लोग स्पेसिफिक स्पेशल क्लास को बिलोंग करते हैं और हमारे पास अपने फैमिली के स्टेटस को इंप्रूव करने के लिए ये सबसे एक बेटर तरीका होता है कि अपने फैमिली को इंप्रूव करने के लिए कि हम लोग अच्छे से पढ़ाई करें और किसी एग्जाम में एक अच्छी रैंक लेके आए। और केमिकल में देखो एक, एक अच्छी चीज बताता हूँ, जो gate का दो साल पहले का gate का होता कि हर छह में से एक बच्चा gate क्वालिफाई करता है। आप मुझे और किसी एग्जाम का बता दीजिए जिसमें हर छह में से एक बच्चा एग्जाम क्वालिफाई करता हो। यूपीएससी में हर साल दस लाख से ज्यादा फॉर्म आते हैं और वैकेंसी कितनी होती है, आठ सौ से नौ सौ वैकेंसी। सक्सेस रेशियो देखिए, और एंड आईएएस बनने के लिए आपको कितना चाहिए, सिर्फ अंडर हंड्रेड रैंक, यानी वन रेशियो टेन थाउजेंड। और यहाँ पे सक्सेस रेशियो देखिए, लास्ट ईयर हमारे पास आईओसीएल में सोचो फिफ्टीन टू एटीन थाउजेंड स्टूडेंट्स देते हैं। ये मेरी आपसे गारंटी है कि अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करते हो तो ऐसा तो हो सकता है कि अगर आपने ईमानदारी से तैयारी की एक आध साल आगे पीछे जरूर हो सकता है, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। क्लियर है? कई बार होता है कि उस टाइम पे हमारा लक फेवर ना करे या और बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, but again there is no substitution of hard work and honesty. और मैं आपको उसी तरीके से देखता हूं जिस तरह मेरी अपने घर में वैल्यू है कि मैंने कुछ अच्छा किया तो आज मेरे पेरेंट्स प्राउड फील करते हैं। और सेम मैं आपको, मेरे लिए कभी मास नहीं होता, मेरे लिए हमेशा एक इंडिविजुअल स्टूडेंट होता है, क्योंकि जिस तरीके से मेरी मेरे घर में वैल्यू है, मैंने कुछ अच्छा किया, आप कल को कुछ अच्छा करोगे तो मुझे खुशी होगी। और दुनिया में दो ही लोग आपकी सक्सेस पे खुश होंगे, एक वो आपकी फैमिली और दूसरे हमारे जैसे लोग जो पूरी साल आपके साथ जुड़े रहते हैं।
गौरव सर ने यहाँ पे बहुत बहुत बड़ी बात बोली है कि आपकी जीवन में केवल और केवल सबसे ज्यादा जो खुश होगा ना वो आपके माँ बाप होंगे। तो एक बार अपने आंख बंद करके ना बस उनका चेहरा याद कर लेना, अपने आप मोटिवेशन आ जाएगा। मोटिवेशन इज नीडेड, लेकिन एग्जीक्यूशन इज मोर नीडेड ना। तो एग्जीक्यूशन पे ज्यादा फोकस करिए। मोटिवेशन की नीड होती है, वी कैन अंडरस्टैंड, लेकिन एक लिमिट में होना चाहिए। नहीं नहीं गूज बम्प्स आपको डेली मिलता रहे, मतलब आज चलो आज कर लेते, फिर आठ घंटे बाद गेम ओवर हो गया, ये नहीं होना चाहिए। आपने डिमांड किया chemical engineering की, ये लीजिए chemical engineering GATE WALLAH पे आ चुका है। अब आप लोग हवाले हो चुके हैं हमारे गौरव मलिक सर के साथ, हमारे तेजस सर के साथ। तो अब शिकायत नहीं होनी चाहिए। बाईस तारीख से यूट्यूब पे फटाफट पहुंच जाना, जो भी दस पंद्रह दिन बचे हुए हैं उसको बेहतर करने के लिए यूटिलाइज करना। और पराक्रम बैच तो पच्चीस के लिए लॉन्च हो ही चुका है, तो उसमें तो बिल्कुल डिले मत करिएगा। इसी के साथ इस सेशन को क्लोज करना चाहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपके जितने बड़े-बड़े शब्द सर ने यूज किए हैं हल्के मत लेना, वो तो यूट्यूब पे जब आएंगे, जब आपको पेड में पढ़ाएंगे, तब आपको दिख जाएगा कि उन शब्दों की अहमियत क्या थी और उसकी वैल्यू क्या थी। तो चलिए इसी के साथ इस सेशन को क्लोज करते हैं और बहुत जल्दी सर से आपकी मुलाकात होगी यूट्यूब पे और पराक्रम बैच के साथ। तब तक के लिए good bye and thank you so much.